सब्सक्राइब आप यहां जिस समाज ने सडकों पे उतरके इस केंदर के सरकार को सुप्रिम कोर्ट में बैठे जज़ों को यह बताने का काम किया है कि समय बदल गया है अब अगर हमारे अधिकारों पे कही से भी हमला होगा तो हम लोग चुप बैठने वाले नहीं हैं उसी सर खार को यह बताने कि जब समाज शडकों पर रहेगा तो उनके नेता भी पंगलों पे नहीं है कि वोगी सडकों पर रहके समाज का संडक्षन करेंगे जिस तरह से पूरे देश में भीमार्वी अजास समाजपार्टी के लोग इला मुख्यानलों पे सड़कों पे उतरके सवेधानिक तरीके से अपना ग्यापन दे रहे हैं, अपनी बात रख रहे हैं, बंद को सफल मना रहे हैं, ऐसे ही कारेकर्टा के तोर पे हम दिल्ली में मैं सरकार का विरोधी तो हूँ, मैं आपको बताना चाहता हूँ कि सबसे पहले पारलिमेंट में मैंने इसका ललकार कर विरोध किया और सरकार को चैलेंज किया कि सरकार आखे खोल ले, अब वो दिन नहीं रहे, दो अपरेल, दो याठ थारा, दो रादे का मौका ना दे, औ क्योंकि हमने देखा है, आरक्षण पर शिर्फ यह हमला नहीं, निजी कंड के दुआरा, लेटर लेंटरी के दुआरा, जैसा भी आपने 45 का कर दिया था हो, तो हमने जबरतर सावाज उठाई, तो आपको वापस लेना पड़ा, फिर ठेकेदारी के जरिए, सविदा के जरि सरकारी स्कूलों को बंद कर रही है, नोकरयों खतं करें, उन्हत्याप सिख्षण परती में जिस तरह आपने घोटाले किये, और फिर तमान तरह से आपकी लंबे समय से नीती आपके एटलोजी हमने देखी, हम इस सरकार के ऊपर इनकी नीतों ब्रोशा निकरते, इसलिए हम सरकार के सड्यंत्रों को काम्याबनी होने देंगे और बात, अगर सरकार कहती है कि बट्वारे की बात वो कुझ देने की बात कर रहे हैं, तो मैं आपको विश्वास दिलाता हूं, मैं चंसे कर राजाज, भाबा साब अमेड कर माने और खाशिराम साब, मानेवर दीना-भान अवाल मिकी जिशिप के mission का सिफाई मैं आपको विश्वाद दिला कहता हूं यह हमारे भाइयों की बात है हम अपने भाइयों से सांदोलून के बाद तेबल टोप करेंगे, उनकी समस्या को सुनेंगे, अपनी बात भी रखेंगे और मिल के अपनी समस्या कहाल निकालेंगे हम बंदर बात नहीं होने देंगे, हम सरकार को अपने धिकारों पर राइंति की रूप से फैदा लेने के लिए अपने लोगों को लड़ने ही देंगे, हम अपने भाइचारा बना के रखेंगे, और फिर मैं कहा रहा हूँ, हम तो मैंने डेर साल पहले यह मांग उठाई थी, कि जो जिन जातियों का उसरणी मिले, जब 10% आर्थिकादार प्यारेक्शन आप, सामानने जातियों को दे सकते ह सरकार के मनसा ही कभी यह नहीं थी, सरकार की मनसा तो जातिकादार प्यारेक्शन को खतम करके, हमारी सविधानिक ताकत खतम करके, आर्थिकादार प्यारेक्शन लालू करके, अपने लोगों को फैदा देने किये, सरकार की मनसा तो लेडर हैट्ट्री करके, हमारे लोगों क सिस्टम के निकालके अपनी विचारधारा के लोगो को सिस्टम में बिठाके और पॉलिसी मेकिंग में जब उनके लोग बैटे होगे तो हमारे लिए पोलिसिया नहीं पनेंगी इजले हमें सरकार की नियत पे खोट है हम अपने भाईयों के साथ खड़े हैं अगर हमारे भाई सितंबर को जो हमने दूसरा चर्ण इसका बुलाया दिल्ली में उसके बाद जब पार्लेमेंट का सेशन चलेगा आप मेरी बात को याद रखना हम सरकार को घुटने टिकवाने के लिए इतनी बड़ा चंद समर्तन यहां दिल्ली में उटाएंगे कि सरकार की आखे खुल जाए की और हम अपने आरक्षण पर अब अपने अधिकारों पर किसी भी तरह की जो है हमला परदास नहीं करेंगे अपनी भाइचारे को बना के रखेंगे अपनी एकता को बना के रखेंगे और दुसमने की चालों को भी काम्याब नहीं होने देंगे मैंने सरकार को यह भी कहा है जिस तरह लाटिया बियार में हमारे लोगों पर मार रहे हो हमारे लोगों पीटने के चक्कर में HDM कोई पुलिस ने पीट दिया ये जो लाटी मारने की पड़ता है इसका हभी सूस सभेत हम लोग जवाब देंगे आने वाले कल में और आपकी लाटियों का जवाब जो है हम लोग अपने तरीके से सभेदानिक तरीके से देंगे और मैं चलेंज करके कहता हूँ आज इस अंदोल में जिस सरकार के नित्रत में हमारे लोगों की पीट पर लाटिया पड़ेगी उस सरकार की कुरसी को पलटने काम करने काम भी हमाने वाले कल में करेंगे इस बात का भी मैं सरकार को चलन देता हूं मेरी बात को याद रखना जिए जो जो लोग संदान की कौपी लेकर घूम रहे तो आरफचान संदान को बोले थे खतम कर दिया जाएगा आज वो कहां दिखाई देखिए मैं आज अपने समाज के संदान के लिए समाज के वाज को मजबूत करने के लिए सड़क पर उतरा हूँ आज मैं किसी को कुछ नहीं कहना चाहता हमारे समाज के आँखे वो सब को देख रहा है कौन क्या कर रहा समाज की आँखे नहीं समाज देख रहा और अब समाज आने वाले कल में जो फैसलेगा उनसे सभी दलों को ऐसास होगा कि किस तरह से चुपी रखी जाती है और किस तरह से बंद मूँ करके सरकार को समर्थन लिया जा